सभी को नमस्कार, फिर से स्वागत है आपका। और आज हम किसी प्लांट पे बात नहीं करेंगे। आज मैं आपको थोड़ा सा मतलब जो मैं करती हूँ हर गर्मियों में, और आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगी कि आप भी इन छोटे छोटे जीवों के बारे में सोचें। जिस तरह से हम नेचर का हिस्सा है, इसी तरह ये भी नेचर का ही एक हिस्सा है। और जितना अधिकार हमारा है इस प्रकृति में, उतना ही अधिकार इनका भी है। तो आगे जैसे अभी आने वाली है गर्मियाँ, और गर्मियों में सबसे बड़ी समस्या होती है इनको पानी को लेकर, क्योंकि ये मतलब ये बोल तो नहीं सकते कि हमें क्या चाहिए, कि जैसे हम इंसान आपस में बता सकते हैं कि हमें ये चीज़ चाहिए, ये नहीं बोल सकते। तो हमें इन बेजुबानों को ना अगर थोड़ा सा भी सपोर्ट कर देते हैं तो इनके लिए छोटे छोटे जो जीव जंतु होते हैं इनके लिए बेचारों के लिए काफ़ी वो हो जाता है, आसान हो जाता है। अब आसपास अगर हम कहीं पे भी रह रहे हैं, उनके लिए अगर दाना पानी का अगर जुगाड़ हो जाता है ना, तो बहुत अच्छा अच्छी बात है ये। दाना भी नहीं ना तो एटलीस्ट हम पानी तो इनके लिए ज़रूर रखें। कहीं पे भी रख सकते हो आप, जहाँ पे आपको थोड़ा यूँ लगे ना कि छाया वाला एरिया है, या फिर यूँ कहें कि जैसे कोई पेड़ के नीचे सकोरे रख दी, या फिर आपके छत पे आपने जहाँ पे थोड़ी छाया लग रही हो वहाँ पे आपने कोई भी पानी का बर्तन रख दिया हो, और कोई मंडेर होती है उन पे रख दिया हो, दीवार होती है उस पे रख दो। मतलब इनके लिए ना पानी का जुगाड़ ज़रूर रखें कहीं ना कहीं, क्योंकि ये मतलब बेजुबान है बेचारे, और बिना पानी के तो ये मतलब मर ही जाएंगे। क्योंकि खाने के बगैर आदमी आदमी क्या, कोई भी जीव जंतु खाने के बगैर रह सकता है, लेकिन पानी के बगैर काफ़ी दिनों तक जीवित नहीं रह सकता। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि जो भी वीडियो को देख रहा है वो एक बार इनके लिए पानी का जुगाड़ ज़रूर कर दे, कहीं भी, भी कैसे भी पॉसिबल होए। और आप देखना, अगर आपने उस पानी को रखा है और उसमें कोई भी चिड़िया कुछ भी मतलब कोई भी जीव अगर पानी पीता है ना, तो आप अंदर से इतना अच्छा महसूस करोगे, मतलब खुद खुद एक्सपीरियंस करना ये चीज़ करके। अंदर से बोलते हैं ना, आत्मा को जो संतुष्टि मिलती है, यानी अंदर से अपने ना एक अलग ही सेटिस्फेक्शन सा होता है, मतलब एक अलग ही खुशी होती है। और वो चीज़ मैं भी करती हूँ और आपसे भी कह रही हूँ करके, और आप बताना मेरे को कि कितना अच्छा लगा। अगर हमने कहीं पानी रखा है और उस पानी को कोई भी कोई भी जीव पी रहा है ना, तो फिर हमें अंदर से ही खुशी महसूस होती है कि हमने उस पानी को रखा है और वो पी रहा है। और गर्मियों में पानी की सबसे बड़ी समस्या होती है इनके लिए, तो एक ये काम छोटा सा ज़रूर कर देना। चाहे वीडियो को लाइक मत करो, शेयर मत करो, कुछ मत करो, लेकिन इनके लिए कहीं पे भी पानी ज़रूर रख दो प्लीज़। अभी ये ना जो भी ये कबूतर का बच्चा जो है ना, ये छोटा सा है और ये इधर से आ गया था कहीं पे भी, और ये चल नहीं पा रहा था, लेकिन जैसे ही हमने इसको पानी पिलाया ना, और अब देखो ये कैसे घूम रहा है। और पता नहीं ये कहाँ से आया है, शायद जैसे इसकी गर्दन को देख के लग रहा है किसी दूसरे पक्षी ने इसको पकड़ लिया होगा और फिर ये छुपा हुआ था, डरा हुआ था और बिल्कुल भी जैसे एक मोटर रखी थी पानी की, उसके साथ में छुपा हुआ था। लेकिन जैसे ही हमने इसको पानी वगैरह पिलाया ना, फिर उसके बाद ये अभी आराम से चल रहा है। तो पानी इनके लिए बहुत ज़रूरी है, गर्मियाँ आ रही है, ज़रूर इनके लिए सकोरे रखें, पानी कहीं पे भी हो रखें।
जैसे ये जानवर जो होते हैं ना छोटे छोटे जीव जंतु होते हैं, ये अगर कोई भी पक्षी वगैरह है, ये जैसे कई बार क्या होता है घरों में अगर बरामदे की तरफ या बाहर की तरफ अगर कोई थोड़ा छोटा मोटा जगह मिल जाती है ना थोड़ी बहुत भी और उसमें अपना घोंसला बना लेते हैं तो उनको बना लेने दो, क्योंकि कहाँ जाएंगे ये, कहाँ रहेंगे। अब इन, इनके जो घर थे जंगलों में वो तो हम इंसानों ने काट डाले, अब ये बेचारे जाएं तो कहाँ जाएं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बोलते हैं कि नहीं घर गंदा कर देंगे। क्यों भाई, क्या आप घर गंदा नहीं करते? आपके बच्चे हैं वो नहीं करते? उसको भी तो साफ़ करते हो। फिर इनका अगर थोड़ा बहुत ये कर देते हैं तो उसको साफ़ करने में क्या जाता है? क्यों हम इनके पीछे पड़े हैं कि ये, ये यहाँ नहीं ठीक रहते रहेंगे, घर पे, घर में रहना ठीक नहीं है। क्यों इस अंधविश्वास के पीछे पड़े हो? अगर ये अपनी मर्ज़ी से कहीं आके और थोड़ी बहुत जगह बना ली है इन्होंने, रहने का बसेरा बना लिया है, तो इन्हें रहने दो। ये सुन के ही अजीब लगता है कि ये घर गंदा कर देंगे। मुझे तो मतलब उन लोगों पे ना बहुत गुस्सा आता है कि वो ऐसा बोलते हैं या ऐसा करते हैं। ये देश हमारा घर है, क्या हम उसको साफ़ रखते हैं? कहीं पे भी कुछ भी डाल देते हैं, कोई भी चीज़ खाई और ऐसे ही फेंक दिए, उसके छिलके वगैरह। अपने आप के ऊपर सोच के देखो एक बार कि क्या हम साफ़ रखते हैं? अगर ये थोड़ा बहुत अगर कर देते हैं तो उसको साफ़ करने में क्या जाएगा? क्यों हम इनके पीछे पड़े हैं कि ये घर गंदा कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे? तो ऐसी थिंकिंग ना रखें। और मुझे पता है आप जितने भी लोग जो वीडियो देख रहे हो वो सारे ही नेचर से कनेक्टेड लोग हैं और सारे ही ऐसे लोग हैं जिनको ये छोटे छोटे जानवर, पशु पक्षी ये जो भी हैं ये पसंद है। और इनके लिए मुझे पता है आप लोग पानी भी रखोगे और जो नहीं रख रहे वो इस सोच को बदल लें और इनके लिए गर्मियों में पानी ज़रूर रखें, कहीं पे भी कैसे भी पॉसिबल हो। और जब हम इस तरह का कोई अच्छा काम करते हैं ना तो एक पॉजिटिविटी आती है हमारे अंदर और उसी पॉजिटिविटी से ना एक अच्छी सी कॉन्फिडेंस भी बनता है।